साथ क्या सलूट किया जब मिलल बसरा सैया नसवे में चुए बाबू हसुआ हसला तो समझा मूड़ी कटला।
मिलल बा शराबी सैया नसवे में चूरबा। मिलल बा शराबी सैया। आओ आओ ए बाबू आओ।
मतलब वो कर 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 चलती थी तो उसमें पैसा लगता था, एक मिनट का दस हजार रुपया।
क्या
आज तो आप ए, कट कट नहीं हो पाया फिर से कर लो, कट कट कोई भी एक्टर बन जाते हैं। तो उस टाइम के एक्टर ना बड़े मतलब वो होता था, अगर एक बार सांस भी ले लिए ना तो प्रोड्यूसर बैठा रहता डंडा लेकर, डायरेक्टर अलग क्या कर रहे हो चूतिए, कैसे वो हो गया। हाँ लेनी झोला बैठ गई नहीं ट्रेन पे, पहुंच गई नहीं बाबू बम्बई नगरिया में।
बम्बई नगर में पहुंच गए।
मैं jaunpur जिला से उस जगह का रहने वाला हूँ, मतलब बॉर्डर पे, आप जानते होंगे jaunpur से होंगे तो सुजानगंज के आगे बिलवार, बिलवार के आगे कुंदहा और प्रतापगढ़ के jaunpur के बीच में बॉर्डर है।
जी जी जी। जी। बॉर्डर के बीच में है।
दीवार पे मेरी ऐसे जौन बॉर्डर पे सटा हुआ मेरा दीवार होगा और बगल में जो है गैया खड़ी होगी तो प्रतापगढ़, अगर क्रॉस हुई तो प्रतापगढ़ में चली जाती है। तो हम लोग उस गांव से हैं।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pramod gupta और आप देख रहे हैं j bharat news। आज मेरे सामने जो बैठे हैं कोई आम शख्स नहीं बल्कि jaunpur के ही प्रेम दूबे हैं, जो लहू के दो रंग खेसारी लाल यादव के फिल्म में हसुआ के किरदार से खूब प्रसिद्धि पाए हैं। सबसे पहले आपका जे भारत में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार। आ, पहले हंसुआ से ही आपको बता दें कि हंसुआ वाला डायलॉग सुना दें आप।
क्या बात है, बता दीजिए आप भी हसुआ हैं।
<laughs> तबे तो जान पैबा कि हंसुआ ही है भैया ना, तो बड़ा कंफ्यूजन बा आजकल, डुप्लीकेटो चलत बा।
क्या बात है, क्या बात है,
<laughs> तो देखा, अ, लाइन रहे, फिल्म आई रहे 2013 में लहू के दो रंग, उसके डायरेक्टर थे मंजुल ठाकुर जी, जो आज इस सेट पे हैं भी, घर परिवार के सेट पे।
क्या बात है,
तो एक लाइन थी बड़ी प्यारी, मेरे डायलॉग बहुत हिट हिट हैं उसमें, तो एक डायलॉग आपको सुनाता हूँ कि मार दिया जाए कि छोड़ दिया जाए, बोले कर साथ क्या सलूट किया जब मिलल बसरा भी सैया नसवे में चुए बाबू हसुआ हसला तो समझा मूड़ी कटला। <laughs> बहुत हिट डायलॉग था। तो इसमें एक लाइन थी, देखा लड़कियां पैदा होत गाँव में हो तो सोहर गावा जात ना कि जुग जुग जिया लाला, लेकिन मैंने उल्टा चलाई, बा- बड़ी प्यारी लाइन रही।
क्या बात है।
त जुग जुग मारा ये ललनवा हसुआ के भाग जागल हो, आजा तू ताय अपने पापा के ये खूनवा से खूबये नहई बत बड़ा मजा पई बनू हो। मतलब उल्टा था। <laughs> क्या रहता है उस बच्चे को काट डालते हैं बोटी बोटी, बड़ा खतरनाक कैरेक्टर था बहुत।
हाँ। अच्छा दुबे जी इतना खतरनाक, आप बड़े सीधे साधे लगते हैं देखने में, फिर इतना खतरनाक करेक्टर आपको कैसे मिल गया?
हाँ
कौन दे दिया, कौन समझा कि आप इतने खतरनाक हैं?
नहीं देखिए क्या होता है, एक्टर जो होता है ना वो कैरेक्टर में आने के बाद खतरनाक हो जाता है। तो हर समय आप देखे होंगे कि विलन तो हर समय सॉफ्टनेस होता है। प्राण जी को देख लीजिए, अमरीश जी को देख लीजिए, अमरीश जी का मोगैम्बो देखने के बाद आप उनके बगल नहीं बैठ सकते हैं, लेकिन जब रियल में उनके बगल बैठ जाएंगे तो आपको उनके पास से हटने की इच्छा नहीं होगी। तो मैं साधारण जीवन जीता हूँ, मुझे बहुत अच्छा है, गाँव से मेरा बड़ा लगाव रहता है। जैसे मैं बता दूं आपको कि मैं jaunpur जिला से उस जगह का रहने वाला हूं, मतलब बॉर्डर पे, आप जानते होंगे jaunpur से होंगे तो सुजानगंज के आगे बिलवार, बिलवार के आगे कुंदहा और प्रतापगढ़ के jaunpur के बीच में बॉर्डर है।
जी जी जी। जी। बॉर्डर के बीच में है।
दीवार पे मेरी ऐसे जौन बॉर्डर पे सटा हुआ मेरा दीवार होगा और बगल में जो है गैया खड़ी होगी तो प्रतापगढ़, अगर क्रॉस हुई तो प्रतापगढ़ में चली जाती है। तो हम लोग उस गांव से हैं कि ना विकास हो सकता है ना कुछ हो सकता है, हमारे यहाँ आज तक कोई चीज़ पहुँच नहीं पाता है, ख़त्म हो जाता है।
वहाँ वहाँ विकास जाते जाते रुक जाता है।
पहले आ, सिनेमा लाइन में और क्या कुछ आप पूछ रहे थे? हम्म।
कैसे आए फिल्म इंडस्ट्री में एक?
फिल्म इंडस्ट्री में आने के लिए आप पूछ रहे थे तो ये बताना चाहूँगा कि देखिए मैं तो उस गांव से हूँ जहाँ से लोग उम्मीद ही छोड़ देते हैं। 2005 में, 2003 में तो डिजिटल का दौर ही नहीं था, लोग जानते भी नहीं थे सिनेमा क्या होता है, ये अपने यहाँ तो फेमस ही नहीं था भैया।
जी।
jaunpur वाले के लिए तो खास करके सिनेमा से लगाव ही नहीं था। रवि जी थे और इधर सिटी से पूर्वांचल साइड से, उधर अपने यहाँ तो बहुत कम ही लोग थे।
हम्म।
तो हमने जो है जब प्लान बनाया, लोगों से कहते थे, हम थिएटर करते थे, रामलीला नाटक वगैरह खेलते थे, लोगों से कहते थे, लोग बोलते अरे भैया कहाँ सिनेमा में पहुँच पाई, आपन लोगन के काम ना बा, लेकिन वह जहाँ चाह बा वहाँ राह बा, ता कोशिश करे वाले के कुछ ना उठा लेनी झोला, बैठ गई ट्रेन पे, पहुँच गई बाबू बम्बई नगरिया में, पहुँच गई बम्बई नगरिया में।
राह बा। फिर कितना स्ट्रगल करना पड़ा मुंबई में जाके? बम्बई नगर में पहुंच के,
वही हो
और वहाँ सब सिटी के बड़का बड़का लोग, आ, आप तो गांव का आदमी, फिर कैसे?
ना भैया, अरे वही तो मजा बा। जब वहाँ पहुँचबा ना, कोनो बड़की जगह पे जाबा तो छोटका लोगन के लोग देख के बड़ा अजीब लागेला, ई कहाँ हो, लेकिन उसमें बड़ा मजा आवेला।
हाँ। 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 हम्म।
वो दुनिया में उतरनी और भैया आराम से लग गई नहीं, धीरे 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 धीरे।
हाँ। पहला ब्रेकअप क्या इसी से मिला था आपको?
नहीं, मुझे जो है ब्रेक पहले मैं 2000 बता दूं कि 2005 में, तीन में गए थे, 2005 में एक फिल्म आई थी नचनिया, एक तमाशा।
2005 में।
तो उसमें मेरे मैं जो है 2003 में जब गया तो 5 तक मैं 2 साल अपना मॉडलिंग करता था, अपने आप को मेंटेन किया, गांव से आ, मतलब बॉडी को उतार के मुखौटा शहर वाला पहना, वहाँ पूरा तैयार किया, मॉडलिंग की तैयारी किया, बाल पूरा स्टाइल, उस समय धोनी के जलवा थे, बड़े बड़े बाल रहते थे मेरे, तो स्टाइलिश हुआ, सिस्टम चालू हुआ।
क्या बात है, क्या बात,
मॉडलिंग करते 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 एक फिल्म नचनिया पिक्चर थी, उसमें एक छोटा सा कैरेक्टर मिला था। तब पहले आपको बता दूं कि सिनेमा जो होता था ना भाई, तो वो थर्टी फाइव सिनेमा पे चलता था, रील चलती थी, केन होता था, मतलब वो कर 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 चलती थी, तो उसमें पैसा लगता था, एक मिनट का दस हज़ार रुपया।
क्या बात।
आज तो आप ए, कट कट नहीं हो पाया, फिर से कर लो, कट कट, कोई भी एक्टर बन जाते हैं। तो उस टाइम के एक्टर ना बड़े मतलब वो होता था, अगर एक बार सांस भी ले लिए ना तो प्रोड्यूसर बैठा रहता डंडा लेकर, डायरेक्टर अलग, क्या कर रहे हो चूतिए, कैसे वो हो गया, मतलब कुछ नहीं भैया, एकदम मजा हुआ बंदा चाहिए होता था। तो बड़ा वो होता था, एक डर रहती थी। अब तो कुछ नहीं ना, कहीं पाओ फिर सो जाए, रिटेक चला फिर कह लिया जाए, बड़ा देखा एकदम आनंद से लोग बैठा रहते हैं सब।
अभी कहाँ तक उम्मीदें हैं, कितनी फिल्में कर चुके हैं?
उम्मीदें जो है मेरी है, देखो 120 सिनेमा मेरा हो गया है, एक सौ इक्कीसवां सिनेमा मैं कर रहा हूँ आजमगढ़ में घर परिवार निरहुआ एंटरटेनमेंट की। और अब देखो आगे क्या क्या होता है।
एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे लोग लगे हुए हैं, योगी सरकार तो लगी हुई है यहाँ के लिए, काम करना चाह रही है कि इंडस्ट्री बसाना चाह रही है और लोगों को बुला रही है, वैसे हम भी अपने jaunpur ज़िला में कोशिश हमारी रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे माध्यम से शूटिंग पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का, हमारे जो एक्टर हैं वहाँ के उनको काम मिले। अभी हाल ताज में ही छः महीना पहले मैंने अपने गांव में शूटिंग करवाया था, गोवर्धन की शूटिंग, निरहुआ जी उसमें हीरो थे और पैंतालीस दिन शूटिंग चली थी जिसमें तीन सौ गैया थे। डायरेक्टर हमारे यही मंजुल ठाकुर जी थे। तो मेरी कोशिश ये होती है कि जब भी मेरे अगर मंजुल सर डायरेक्टर होते हैं या मेरे और भी डायरेक्टर ऐसे हैं जो मेरे दोस्त हैं, मेरे चाहने वाले हैं, तो मैं कोशिश करता हूँ कि अपने गांव में लेके जाता हूँ, अपने यहाँ लोगों को व्यवस्था सिस्टम जमा के अपने यहाँ शहर में अपने यहाँ शूटिंग कर रहा हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा।
मैं चाहूंगा दो चार डायलॉग आप अपने दर्शकों को
नहीं, डायलॉग तो इससे ज़्यादा नहीं बोलूँ तो अच्छा है, बहुत डायलॉग हो जाएगा, बहुत डायलॉग हो जाएगा।
एक हो जाए डायलॉग हो जाए।
तो एक डायलॉग कौन सा?
इस, इस फिल्म में या घर परिवार में आपका कौन सा बे-
घर परिवार में तो जानते हैं, घर परिवार का कैरेक्टर देख रहे हैं, एक पंचर वाला बंदा हूँ, साइकिल पंचर की मेरी दुकान है, उसमें क्या डायलॉग होगा।
अच्छा,
दबा कुचला सा आदमी हूँ, ज़्यादा बोल नहीं सकता हूँ, गरीबी देख रहे हो, कूट कूट के भरी पैंट फटा हुआ है, खटिया टूटी मिली है, बगल में गैया है। <laughs> तो डायलॉग हंसुआ वाला। आइए, आप तो हमारे शहर से हैं, आइए हमारे ज़िले के हैं, बैठते हैं हम लोग बढ़िया एक बार कुछ करते हैं, प्लान बनाते हैं।
क्या बात। चलते चलते क्या कहना चाहेंगे दर्शकों से?
बस यही कहा अपने भाषा में, jaunpur वाला भाषा में, भैया हे भैया, तनिया हे भैया, देखा बाबू रच के जौन ये चैनल हो जौन बा सब्सक्राइब कर दिया है और जौन बेका दबाई के आई वाला दबाई दिया ताकि हर चीज़ तो का मालूम पड़त रहा है, तनी गड़बड़ाई न हो।
ए भैया, ए भैया, सब्सक्राइब कर लिया j bharat के। हाँ हाँ, तनिक गड़बड़ाए ना। तो आप सुन रहे थे प्रेम दूबे जी को, जो लगातार भोजपुरी इंडस्ट्री में धमाल मचा रहे हैं। फिलहाल आप बताइएगा आपको यह इंटरव्यू कैसा लगा।